Hello friends, welcome back to Moto Farming YouTube channel. So friends, आज की वीडियो हम बात करेंगे कि poultry farming में जो आजकल के किसान भाई लीटर की भूसी की जगह सफ़ेद बालू का इस्तेमाल कर रहे हैं नीचे बिछावन के लिए birds को, खास करके समर के मौसम में ज़्यादा हो रहा है, इसका उसका क्या बेनिफिट्स है इसके बारे में डिटेल में हम वीडियो में बात करेंगे। उससे पहले जो हमारे नए किसान भाई चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो वो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को भी ज़रूर लाइक करें। सो अभी हमारा birds सोलह आज सत्रहवां दिन है, अभी आधे फार्म में birds हो गया है और इसकी इधर birds को बढ़ाना है। इसके पहले इधर जो अपनी देख रहे हैं आप लीटर वूटर, ये हमारा पानी अभी भी लगाते हैं हम, छोटा वाला ड्रिंकर भी लगता है, मेडिसिन रखी हुई है। और आप जैसा कि देख रहे हैं इधर हम लोग लीटर को इकट्ठा कर रहे हैं। इसके पहले जो हमारा birds आया था वो लीटर पे पड़ा था और हमने भी इस बार अपने फार्म में इस्तेमाल किया है बालू का। इधर आप देख सकते हैं जो birds हैं ये बालू पे हैं और हमने आज लीटर इधर birds का स्पेस बढ़ाना है तो उधर से लीटर हटवा के उधर भी बालू का रेत पड़ेगा, इसके बाद उस पर birds जाएगा।
और जैसा कि आप देख रहे हैं birds का ग्रोथ भी समर, ये जुलाई के मंथ का बैच था और समर सीज़न का सबसे हाईएस्ट टेम्परेचर वाला महीना हमको लगता है ऐसा जुलाई अगस्त जो निकलता है। अभी फ़िलहाल आप बाहर की धूप से अंदाज़ा नहीं लगा सकते इस टाइम का टेम्परेचर कितना होगा, बट इस बार हमको बेनिफिट्स दिखा है रेत का जो हमने डालते हैं। लीटर होती है, गर्म होती है, नीचे से भी एक तो birds हीट वैसे होता है, नीचे से भी उसको गर्मी मिलती है। और बालू जो है वो ठंडा, उसका टेम्परेचर अगर आपका दो से तीन डिग्री मेंटेन करता है, birds नीचे से हीट स्ट्रोक नहीं होता है, उसको गर्मी नहीं मिलती है, उस पर बैठेगा तो उसको उतना ज़्यादा हीट नहीं देगा, क्योंकि जो भूसी होती है भूसी खुद ही गर्म होती है और birds भी उस पर बैठने के बाद हीट ही होता है। तो इसका बेनिफिट्स हमको देखने को मिला और इस रिज़ल्ट में भी अपना फ़ायदा हुआ, क्योंकि जब से हमने दो तीन साल से फार्मिंग लाइन में आया हुआ है तब से हमने ऐसा एज अ जुलाई अगस्त के महीने में कभी वैसे birds तो डाला नहीं, एक बार एक दो बार भी डाला भी है तो उतना प्रॉफिटेबल नहीं गया है, birds मोर्टेलिटी ज़्यादा हुई है। इसके पहले वाला birds जो कि जून के मंथ का था उसमें बस टोटली उतना भी प्रॉफिट नहीं हो पाया था, मोर्टेलिटी कुछ ज़्यादा हुई थी, birds का केयर नहीं हो पाया था। और समर के मौसम में हमारे फार्म में परेशानी होती है। जितना अपना विंटर सीज़न अच्छा चलता है उतना समर में हमको प्रॉफिट नहीं हो पाती थी इसके पहले। लेकिन इस बैच में हमने बालू का जो इस्तेमाल किया, इस बैच में अच्छा खासा इनकम हुआ है।
ग्रोथ अच्छा खासा गया था 1800 ग्राम प्लस बॉडी वेट गया था birds का बयालीस दिन में। और टोटल कंपनी जो सालवा कंपनी से कॉन्ट्रैक्ट फ़ार्मिंग थी, सब एफसीआर भी अपना कंट्रोल में था। और उसके बाद फोर्टी टू थाउज़ेंड हमको इस शिफ्ट में बेनिफिट्स हुआ था। तो कहीं ना कहीं हमको बालू का रेत डालने से फ़ायदा हुआ है, birds की ग्रोथ में हुआ है, टेम्परेचर में मेंटेन हुआ है, हीट स्ट्रोक कम हुआ है, मोर्टेलिटी कम हुई है। तो यही रहा आज का अपडेट। तो हमको तो प्रॉफिट हुआ तो हम तो कहेंगे ही, अगर गर्मी के सीज़न में आपको poultry farming करनी है, आपके पास व्यवस्था है तो आप एक बार खुद भी ट्राई कर सकते हैं। लीटर की जगह बालू का इस्तेमाल करके भी देख सकते हैं आप भी। सो टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।